नमस्कार विद्यार्थियों, ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, हमने पिछले वीडियो के माध्यम से भारत में सूती वस्त्र उद्योग के ऐतिहासिक परिदृश्य को जाना। साथ ही साथ हमने वीडियो के अंतिम पार्ट में जाना कि किसी भी क्षेत्र में सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना जो होती है उसके स्थानीय जो करण के कारण कौन-कौन से हैं और भारत में भी सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना के लिए ये कारक है, वो जिम्मेदार है और जिसके कारण भारत में सूती वस्त्र उद्योग का विकास हम कर पाए हैं। इसके अतिरिक्त विद्यार्थियों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम भारत में सूती वस्त्र उद्योग के भारत में सूती वस्त्र उद्योग के वितरण को पढ़ेंगे। सूती वस्त्र उद्योग के वितरण को हम पढ़ेंगे। वितरण के अंतर्गत देखें तो भारत में सूती वस्त्र उद्योग जो है उसके दौरान हम एक बार भारत की संकल्पना को जानने से पहले विश्व की संकल्पना को जाने तो विश्व के 50% से अधिक जो कपास है, यानी विश्व के 50% से ज़्यादा जो कपास उत्पादन देश है उनमें भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका एवं पाकिस्तान, पाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान और मिस्र और मिस्र, ये देश विश्व के 50% कपास का उत्पादन करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि भारत जो देश है विश्व के अग्रणीय कपास उत्पादक देशों में गिना जाता है। इसी आधार पर हम भारत के सूती वस्त्र उद्योग के विकास को जानते हैं कि भारत में कौन-कौन से प्रदेश हैं जहां पे सूती वस्त्र उद्योग का विकास देखने को मिलता है, कौन-कौन से राज्य है जहां पे सूती वस्त्र उद्योग जो है वो विकसित है। इसके अंतर्गत देखें तो भारत में महाराष्ट्र, इसके अलावा गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु, ये प्रदेश ऐसे हैं जहाँ पर आपके सर्वाधिक सूती वस्त्र की मिलें देखने को मिलती है। इसके अतिरिक्त कुछ मात्रा में केरल, पंजाब, हरियाणा, इन क्षेत्रों में भी सूती वस्त्र की मिलें आपको देखने को मिलती है। इसके बाद हम राज्यानुसार राज्यानुसार सूती वस्त्र उद्योग के स्वरूप को जानें तो सबसे पहले हम महाराष्ट्र राज्य की बात करते हैं। महाराष्ट्र के अंतर्गत देखें तो महाराष्ट्र में सूती वस्त्र की 181 मिलें हैं और जिनमें देखें तो सर्वाधिक मिलें जो है वो आपकी मुंबई में देखने को मिलती है और वो भी कितनी? 57 के लगभग मिलें आपकी मुंबई में हैं। अब मुंबई को इन सूती वस्त्र मिलों और सूती वस्त्र के उत्पादन के कारण भारत भारत में सूती कपड़ों की राजधानी, भारत में सूती कपड़ों की राजधानी या भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। क्वेश्चन दो नंबर का आपके ये भी बनता है कि जो भारत में मुंबई नगर में सूती वस्त्र मिले हैं तो मुंबई में सूती वस्त्र मिलों के पीछे कौन कौन से रीजन है जो यहाँ पे सूती वस्त्र मिलों का उत्पादन या सूती कपड़े के उत्पादन के लिए अनुकूलता को प्रदर्शित करते हैं। तो सबसे पहला रीजन तो आपका है नम जलवायु का होना। नम जलवायु का होना। विद्यार्थियों, हम देखें मुंबई की लोकेशन तो यहाँ ये जलीय भाग, ये स्थलीय भाग, यहाँ पे हमने फिजिकली तरीके से देखें तो जलीय समीर, स्थलीय समीर चलेगी और तटवर्ती समस्त क्षेत्र हमारे भारत के हैं, वो नम जलवायु के क्षेत्र हैं और कपास उत्पादन के लिए नम जलवायु का होना एक सबसे महत्वपूर्ण जो कारक है। दूसरी बात करें कि यहाँ पे कच्चे माल की आपूर्ति जो होती है वो आसान होती है। कैसे? आप कहोगे कि मुंबई जो राज्य है, जो आपका नगर है, वहाँ तो कपास होती नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र एक अच्छा उत्पादक राज्य है और महाराष्ट्र की यह कपास उत्पादकता है, उसके कारण ये मुंबई है, उसमें है बंदरगाह की स्थिति। कौन सी स्थिति? मुंबई में बंदरगाह की स्थिति है। तो बंदरगाह की स्थिति कारण यहाँ की कपास है वो विदेशों में निर्यात की जाती थी, मुख्यतः ब्रिटेन में औपनिवेशिक काल में। इस कारण से ये जो है प्रमुख बाजार बन गया। कौन? मुंबई। तो बंदरगाह की स्थिति कारण यहाँ पे एक विशिष्ट बाजार जो बन गया, इस विशिष्ट बाजार के कारण मुंबई में सूती वस्त्र मिलों की स्थापना हुई। दूसरी बात, यहाँ बहुत से राज्य जो है, इन राज्यों के स्प्रेड मतलब राज्य जो यहाँ पे हैं वहाँ के लोग, यानी जो रोजगार प्राप्त करने के लिए लोग यहाँ पे आते हैं और इन इस नगर में वह रोजगार के लिए निवास करते हैं। तो सस्ते श्रमिकों की यहाँ पे बहुत तायता देखने को मिलती है। इस कारण से भी यहाँ पे सूती वस्त्र उद्योग है उसका विकास देखने को मिला। साथ ही साथ जल विद्युत इकाई, जल विद्युत इकाई जो यहाँ पर जो टाटा जल विद्युत शक्ति जो उत्पादन है वो संयंत्र है, इसके कारण इसको जल विद्युत की अच्छी आपूर्ति हो जाती है। इस कारण से भी इस नगर में सूती वस्त्र मिलों की प्रधानता देखने को मिलती है। तो विद्यार्थियों, नम जलवायु, कच्चा माल, बंदरगाह की स्थिति और आपके विशिष्ट बाजार, विशिष्ट बाजार, विशिष्ट शक्ति के स्रोत और सस्ते श्रमिक और जल की, जल विद्युत की उपलब्धता, ये सारी स्थितियाँ हैं वो मुंबई को, इसको मुंबई को एक उन्नत कपास उत्पादक क्षेत्र के रूप में क्या है, इंगित करती है। मुंबई के बाद हम महाराष्ट्र राज्य में और जो उत्पादक क्षेत्र है उनकी बात करें तो आपके कोल्हापुर महाराष्ट्र, इसके बाद देखें तो सोलापुर महाराष्ट्र, इसके बाद देखें तो नागपुर महाराष्ट्र, अकोला, जलगांव, इसके अतिरिक्त देखें तो पुणे, ये प्रमुख यहाँ के सूती वस्त्र उत्पादक क्षेत्र आपके माने जाते हैं। इसके अलावा आपके एक नाम है औरंगाबाद, कौन सा? औरंगाबाद। तो एक बार रिपीट कर दूं, कोल्हापुर है, सोलापुर है, पुणे है, नागपुर है, अकोला है, औरंगाबाद है, जलगांव है। ये प्रमुख प्रदेश है जहाँ पे सूती वस्त्र की मिलें देखने को मिलती है। विद्यार्थियों, इसके बाद जो दूसरा प्रमुख राज्य है वो है गुजरात। गुजरात राज्य की हम बात करें तो गुजरात राज्य भी सूती वस्त्र उत्पादन में भारत में देखें तो दूसरा प्रमुख स्थान है, रखता है। 135 मीलें यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो मील है वो आपके अहमदाबाद में देखने को मिलती है। किसमें? अहमदाबाद में देखने को मिलती है। और अहमदाबाद जो है वो जो है पैंसठ मीलों के पैंसठ जो मीलें हैं वो कहाँ पर है? अहमदाबाद में है। और पैंसठ मीलों के साथ हम इस अहमदाबाद नगर को भारत का या यूँ बोल सकते हैं पूरब का बोस्टन कहते हैं। पूरब का पूरब का बोस्टन कौन से नगर को कहते हैं? अहमदाबाद को। पूरब का बोस्टन या गुजरात का मैनचेस्टर कौन सा नगर है? अहमदाबाद नगर है। <coughs> तो पूरब का बोस्टन कौन सा है? अहमदाबाद। अब अहमदाबाद की विशेषता क्या है? अहमदाबाद की विशेषता है कि अहमदाबाद जो है वो उत्तम उत्तम और महीन कपड़ा महीन कपड़ा, जो सूती कपड़ा है वो उत्तम और महीन सूती कपड़े का उत्पादन कौन करता है? अहमदाबाद करता है। इसके अलावा और कौन कौन से क्षेत्र है अहमदाबाद के अलावा किसमें? गुजरात में। तो गुजरात में एक क्षेत्र तो आपका है सूरत। कौन सा है? एक क्षेत्र तो आपका सूरत। अहमदाबाद में एक क्षेत्र कौन सा है? सूरत है। सूरत के अलावा, सूरत के अलावा और कौन सा क्षेत्र है जो अहमदाबाद सॉरी गुजरात में महत्वपूर्ण सूती वस्त्र का उत्पादक क्षेत्र है? तो इसमें दूसरा नाम आता है बड़ोदरा। कौन सा? बड़ोदरा। तो एक तो है सूरत, एक है बड़ोदरा। इसके बाद हम बात करें तो एक नाम आता है पोरबंदर। क्या नाम आता है? पोरबंदर। और द्वारिका, और क्या नाम आता है? द्वारिका, पोरबंदर और द्वारिका। इसके अलावा बात करें तो राजकोट, कौन सा? राजकोट। ये प्रमुख जो उत्पादक क्षेत्र है वो किसके हैं? आपके गुजरात के हैं। एक बार रिपीट करता हूँ, रिपीट कर रहे हैं। एक क्षेत्र तो कौन सा है? अहमदाबाद, दूसरा है सूरत, सूरत, तीसरा है बड़ोदरा, और इसके बाद हम देखें तो द्वारिका, पोरबंदर, राजकोट, ये प्रमुख क्षेत्र है जहाँ पर आपके सूती वस्त्र का उत्पादन होता है। इसके बाद जो राज्य है तमिलनाडु, तमिलनाडु की हम बात करें तो तमिलनाडु राज्य भी सूती वस्त्र का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र माना जाता है और इस क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण हम देखें तो हमने एक क्षेत्र का नाम पढ़ाया था नागापट्टनम। तमिलनाडु का जो नागापट्टनम है वह सर्वा महत्वपूर्ण सूती वस्त्र उत्पादक क्षेत्र माना जाता है। इसके अलावा हम यहाँ सबसे ज़्यादा मिलें जो है वो कौन से क्षेत्र में है इसकी बात करें तो आपका जो क्षेत्र है वो है कोयम्बटूर। कौन सा? कोयम्बटूर। कोयम्बटूर जो है वो तमिलनाडु का एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर तमिलनाडु की कुल 50 परसेंट से भी ज़्यादा मिले हैं। तमिलनाडु की कुल 50 परसेंट से भी ज़्यादा मिले हैं, वो कहाँ पर है? तमिलनाडु की कोयम्बटूर में है। और कोयम्बटूर को हम दक्षिण का दक्षिण का मैनचेस्टर कहते हैं। क्या कहते हैं? दक्षिण का मैनचेस्टर कहते हैं। किसको कहते हैं? तमिलनाडु को, तमिलनाडु के कोयम्बटूर को। अब आप कहोगे साहब ये फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो मिले हैं वो आपके कोयम्बटूर में है, ठीक है, लेकिन फिफ्टी परसेंट जो मिले हैं वो किस चीज़ की है? तो फिफ्टी परसेंट जो मिले हैं केवल किसकी है? कपड़ा बनाने की नहीं है, सूत काटने की है। किसकी है? सूत काटने की मिले हैं। फिफ्टी परसेंट जो मिले, जो टोटल तमिलनाडु की फिफ्टी परसेंट मिले यहाँ पर है, वो किस चीज़ की है? वो सूत काटने की मिले हैं। कहाँ पर है? तमिलनाडु में। कपड़ा बनाने की नहीं है, किसकी है? सूत काटने की मिले हैं। और दक्षिण का मैनचेस्टर क्या है? तमिलनाडु। इसके अलावा और कौन कौन से क्षेत्र है जहाँ पे सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है? तो इसके अलावा एक नाम आता है आपके चेन्नई का। एक नाम क्या आता है? चेन्नई। चेन्नई के बाद देखें तो मदुरई। कौन सा? मदुरई। मदुरई के बाद में देखें तो आपके नाम आता है सेलम। कौन सा? एक मिनट देखते हैं। पहला है चेन्नई, मदुरई। मदुरई के बाद आता है आपके तिरुचिरापल्ली। कौन सा? तिरुचिरापल्ली और तिरुनेलवेली। पहले है तिरुचिरापल्ली, तिरुचिरापल्ली। इसके अलावा हम बात करें तो आपके जो क्षेत्र है उसमें आता है तूतीकोरिन। तूतीकोरिन एक नाम आपके आता है, वो आता है मदुरई। मदुरई बता दिया था मैंने। तो ये प्रमुख यहाँ के उत्पादक क्षेत्र है। एक कोयम्बटूर आपने मेन है ही, तो एक तो है कोयम्बटूर, एक तो कौन सा है? कोयम्बटूर, फिर है आपका चेन्नई, तिरुचिरापल्ली, मदुरई, तूतीकोरिन यहाँ के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। इसके अलावा एक नाम आता है आपके सेलम। कौन सा? सेलम। सेलम भी यहाँ का क्या है? प्रमुख उत्पादक क्षेत्र माना जाता है। तो विद्यार्थियों, हमने तीन प्रमुख राज्यों को देखा जहाँ पे सूती वस्त्र उद्योग का उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा हम अगले राज्य को देखें तो अगले राज्य में आपके नाम आता है पश्चिमी बंगाल का। किसका आता है? पश्चिमी बंगाल का। पश्चिमी बंगाल के अंतर्गत हम देखें तो सबसे महत्वपूर्ण आपके जो क्षेत्र है वो है कोलकाता। कौन सा है? कोलकाता है। और कोलकाता जो है उसके आसपास देखें तो आपके जो क्षेत्र है उनमें एक तो आता है चौबीस परगना, यहीं पे है कोलकाता के पास ही। कौन सा? चौबीस परगना, चौबीस परगना। एक आता है हावड़ा, एक आता है आपके हावड़ा, एक आता है आपके हुगली, यहीं पर। कौन सा? हुगली, हावड़ा और आपके कोलकाता। एक आता है चौबीस परगना यहीं पे, और एक आता है क्या? हुगली और श्रीरामपुर। ये सारे क्षेत्र यहीं पर है, कोलकाता के आसपास के क्षेत्र ही है जहाँ पर सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। अब आपके पाठ्यक्रम के अनुसार देखें तो एक प्रश्न आपके मुंबई के जैसा ही कोलकाता से पूछा गया है कि कोलकाता जो है, कोलकाता है, यहाँ पे जो सूती वस्त्र उद्योग है इसके विकास के लिए कौन-कौन सी जो कौन-कौन से कारण है जो उत्तरदायी है। तो इसके लिए भी वही कारण है कि कोलकाता की जो बंदरगाह की स्थिति है, कोलकाता की कौन सी स्थिति? बंदरगाह की स्थिति है, वो सूती वस्त्र उत्पादन के लिए सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसके अलावा कोलकाता है बाहरी क्षेत्रों से मशीनों का आयात करता है, तो मशीनों के आयात की सुविधा ये भी यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण है। तीसरी बात करें तो कोलकाता के आसपास रानीगंज है, झरिया है, बोकारो है, ये कोयले के क्षेत्र है। तो कोयले के क्षेत्रों की उपस्थिति, कोयले के क्षेत्रों की उपस्थिति ये भी क्या है, यहाँ पे जो निकटता है इस कोलकाता क्षेत्र के आसपास, यह भी यहाँ की उत्तम जो विकास का कारण मानी जाती है। साथ ही साथ मुंबई जैसी ही आर्द्र और नम जलवायु, आर्द्र, आर्द्र व नम जलवायु, कौन कौन सी जलवायु, कैसी जलवायु? मुंबई जैसी आर्द्र व नम जलवायु, आर्द्र व नम जलवायु, ये भी इसका प्रमुख रीजन है। साथ ही साथ ये जो मुख्य यहाँ पे जो आपका स्थानीय बाजार है, स्थानीय बाजार है, ये भी इसका प्रमुख कारण माना जाता है। स्थानीय बाजार भी इसका प्रमुख कारण माना जाता है। और दूसरी बात कि जो पूर्वोत्तर राज्यों में उद्योग का विकास नहीं है, तो यहाँ से पूर्वोत्तर राज्य के अंदर भी क्या है, जो जो सूती कपड़ा है उसकी आपूर्ति की जाती है। यह भी इसका प्रमुख कारण माना जाता है। तो कौन कौन से कारण हैं? पहला कारण तो बंदर बंदरगाह की स्थिति आ गई। दूसरा कारण है कि आयात की सुविधा इसको मिल रही है, आसपास के क्षेत्रों से क्या मिल रहा है? कोयला मिल रहा है, व्यापारिक क्रियाओं की प्रधानता है, आर्द्र और नम जलवायु है, स्थानीय बाजार है और इन क्षेत्रों में विकास नहीं है सूती वस्त्र का। इस कारण से इसको, इस क्षेत्र में सर्वाधिक मात्रा में विकास देखने को मिलता है। और कहाँ मिलता है ये विकास? केवल कोलकाता के आसपास के क्षेत्रों में ही देखने को मिलता है। चौंतीस सॉरी चौबीस परगना है, हावड़ा है, हुगली, श्रीरामपुर, यहाँ पे आपको विकास देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट राज्य की। तो नेक्स्ट राज्य में हम बात करें तो आपके आता है कौन सा? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट राज्य में बात करें तो कौन सा आएगा? आपके उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के अंतर्गत देखें तो उत्तर प्रदेश में आपके छत्तीस मिलें है, जिनमें सबसे मुख्य जो है वो है आपके कानपुर। कानपुर जो है जिसे हम क्या बोलते हैं? उत्तर भारत का मैनचेस्टर। क्या बोलते हैं? उत्तर भारत का मैनचेस्टर। तो आपके मैनचेस्टर वाला जो सिस्टम है वो तो समझ में आ गया होगा कि मैनचेस्टर कहाँ पर है। तो मैनचेस्टर इंग्लैंड का नगर है जो सूती कपड़े के उत्पादन के लिए जाना जाता है। और भारत में मैनचेस्टर की बात करें तो मुंबई है, गुजरात में बात करें तो अहमदाबाद है, और दक्षिण में बात करें तो कोयम्बटूर है, ठीक है। और उत्तर में बात करें तो कानपुर है, और राजस्थान में बात करें तो राजस्थान में बात करेंगे, राजस्थान की वो है भीलवाड़ा। कौन सा है? भीलवाड़ा है, जो क्या है अपने राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है। इसके बाद हम देखें तो और कौन-कौन से जो क्षेत्र है जहाँ पर आपके सूती वस्त्र उद्योग का विकास किया जाता है, कौन सी जगह? आपके उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश के सूती वस्त्र उत्पादन क्षेत्रों में देखें तो बरेली आता है। कौन सा आता है? बरेली आता है। इसके अलावा हम बात करें तो बरेली के अलावा आपके सहारनपुर, कौन सा? सहारनपुर आता है। सहारनपुर, बरेली के बाद देखें तो क्या आता है? सहारनपुर, बरेली, आपके कानपुर, ठीक है। इसके बाद देखिए तो आपके हाथरस, जो हाथरस है वह, और हाथरस के बाद देखें तो आगरा, हाथरस के बाद देखें तो आगरा, यहाँ सबसे महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण आपके उत्पादक क्षेत्र माने जाते हैं। आगरा सबसे महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र माने जाते हैं। तो एक बार मैं रिपीट करता हूँ, एक तो कौन सा? कानपुर है। कानपुर के बाद देखें तो आपके सहारनपुर है, सहारनपुर के बाद देखें तो बरेली है, बरेली के बाद देखें तो आपके हाथरस है, हाथरस के बाद देखें तो आपके आगरा है, ठीक है। ये प्रमुख उत्पादक क्षेत्र माने जाते हैं। अब नेक्स्ट राज्य की मैं बात करूँ तो नेक्स्ट राज्य के अंतर्गत आपके नाम जो आता है वो है कर्नाटक। कर्नाटक में सबसे महत्वपूर्ण जो है वो आपके बेंगलुरु का नाम आता है और बेंगलुरु के आसपास जो क्षेत्र है वहाँ पे आपके सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। कौन से में? बेंगलुरु के आसपास के जो क्षेत्र है वहाँ पे सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा कर्नाटक में जो दूसरा प्रमुख क्षेत्र है वो आपके आता है बेलारी। कौन सा? बेलारी। कौन सा क्षेत्र है? बेलारी, जहाँ पे सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट राज्य हम देखें तो वो है आपका आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। देखो आंध्र प्रदेश तेलंगाना में देखें तो तेलंगाना जो राज्य है, तेलंगाना राज्य है, उसके कपास के माध्यम से, उसकी कपास के द्वारा सूती वस्त्र के उद्योग का विकास हुआ है। इसके अंतर्गत जो मुख्य क्षेत्र है उनमें आता है आपका हैदराबाद। मुख्य क्षेत्रों में कौन-कौन से आते हैं? एक तो आपका आता है हैदराबाद। हैदराबाद के अलावा देखें तो यहाँ पे सिकंदराबाद, हैदराबाद, सिकंदराबाद, आंध्र प्रदेश का गुंटूर, आपके नेलोर, गुंटूर के बाद देखें तो आपके नेलोर, और आंध्र प्रदेश में ही देखें तो आपके वारंगल। हैदराबाद आपके इसका तेलंगाना में आता है वारंगल, तो वारंगल है और गुंटूर है, गुंटूर है, नेलोर है, सिकंदराबाद है, हैदराबाद है और ये आपके वारंगल है। ये प्रमुख यहाँ के सूती वस्त्र के उत्पादक क्षेत्र माने जाते हैं। अब हम बात कर रहे हैं हमारे राजस्थान राज्य की। राजस्थान राज्य में सूती वस्त्र के उत्पादक क्षेत्रों में हम बात करें तो सबसे पहला क्षेत्र आपके आता है भीलवाड़ा। कौन सा क्षेत्र आता है? भीलवाड़ा। क्यों? और भीलवाड़ा को हमने क्या कहा है? राजस्थान की, राजस्थान का मानचेस्टर कहा है। क्या कहा है? राजस्थान का मानचेस्टर कौन सा है? भीलवाड़ा है। राजस्थान का मानचेस्टर कौन सा है? भीलवाड़ा है। राजस्थान में सबसे पहली सूती वस्त्र मिल की बात मैंने पिछले वीडियो में भी कही थी। कब लगी? अठारह सौ नवासी में। कहाँ लगी? ब्यावर में लगी। ब्यावर कहाँ है? अजमेर में। ब्यावर कहाँ है? अजमेर में। इसके अलावा सूती वस्त्र के अंतर्गत राजस्थान में देखें तो आपके उदयपुर आता है, उदयपुर आता है। आपके उदयपुर के बाद देखें तो आपके डूंगरपुर आता है, सॉरी बांसवाड़ा आता है और पाली आता है, पाली, बांसवाड़ा, आपके उदयपुर, भीलवाड़ा, अजमेर, ये आपके सबसे महत्वपूर्ण सूती वस्त्र के उत्पादक क्षेत्र है कहाँ पर? राजस्थान में। इसके अलावा हम जो अन्य राज्यों में देखें तो पंजाब का अमृतसर और लुधियाना, पंजाब का एक तो कौन सा नाम आता है अमृतसर और एक कौन सा नाम आता है लुधियाना। ये दो क्षेत्र आपके सूती वस्त्र के उत्पादन क्षेत्र माने जाते हैं। साथ ही साथ बिहार की बात मैं करूँ तो बिहार के आपके पटना है, पटना है, आपके पटना के बाद में देखिए तो गया है, इसके अलावा भागलपुर है। गया के बाद देखें तो क्या है भागलपुर है। भागलपुर के अलावा देखें तो आपके मुंगेर, ये प्रमुख क्षेत्र है जहाँ पे जो है आपके सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। पटना है, गया है, पटना, गया, दो क्षेत्र आ गए, भागलपुर आ गया और मुंगेर आ गया। यहाँ पे आपके सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। साथ ही साथ हम बात करें केरल की, तो केरल में जो सूती वस्त्र उत्पादन की बात करें, एक तो आपके आता है जो तिरुवनंतपुरम, एक तो कौन सा आता है तिरुवनंतपुरम, और एक किसी के पास क्या है अलवाय, कौन सा अलवाय। ये दो क्षेत्र आते हैं जो आपके सूती वस्त्र का उत्पादन करते हैं। एक तो कौन सा आता है तिरुवनंतपुरम और एक कौन सा आता है अलवाय। ये दो क्षेत्र यहाँ पे सूती वस्त्र का उत्पादन करते हैं। अब एक प्रश्न आपके और सामने आता है क्या कि भारत में जो सूती वस्त्र, हमने अभी तो पिछले वीडियो में पढ़ा था कि सूती वस्त्र के स्थानीयकरण के कौन से कारण थे, लेकिन भारत में सूती वस्त्र है उसको कई उद्योगों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है, कई वस्त्र उद्योगों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है। और उसके पीछे हमारा कारण है कि हमारे पास में एक तो है उत्तम रेशे की कपास है, उसकी कमी है। भारत में जो भारतीय कपास ज़्यादा है और उत्तम रेशे कपास की क्या है कमी है। दूसरी कि हम परंपरागत, मैंने ये बात कही थी कि परंपरागत श्रमिक ज़्यादा है और परंपरागत तकनीकी का प्रयोग कर रहे हैं, पुरानी मशीनों का प्रयोग कर रहे हैं, इसके कारण भी इसमें ज़्यादा विकास नहीं हो पा रहा। और हमारे पास में विद्युत आपूर्ति जो है उसका, उसकी पर्याप्तता नहीं है, सब जगह नहीं है, सब जगह पर्याप्तता नहीं है। ये भी क्या है इसका एक महत्वपूर्ण और जो रीजन है जिसके कारण सूती वस्त्र उद्योग है वो आगे बढ़ नहीं पाया। इसके अलावा और क्या रीजन हो सकता है? इसके अलावा रीजन है कि जो भारतीय जो कपास है और सॉरी भारतीय सूती वस्त्र उद्योग है उसको अन्य उद्योगों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है, जो मैंने अभी जस्ट कहा। अब हम बात करते हैं कि जो भारतीय सूती वस्त्र उद्योग है और भारतीय सूती वस्त्र उद्योग के क्षेत्र है वो हमने आज इस वीडियो के माध्यम से पढ़ लिए। साथ ही साथ हमने पिछले वीडियो में सूती वस्त्र के ऐतिहासिक परिदृश्य को पढ़ा। इस प्रकार सूती वस्त्र जो आपके पाठ्यक्रम अनुसार था उसके समस्त बिंदु को हमने क्या है इस वीडियो के माध्यम से और पिछले वीडियो के माध्यम से पढ़ लिया। विद्यार्थियों, अगले वीडियो के माध्यम से हम हमारे पाठ्यक्रम अनुसार जो उद्योग है, चीनी उद्योग, कौन सा उद्योग? चीनी उद्योग, उस चीनी उद्योग को हम देखेंगे। धन्यवाद।